दोस्तों गराबी युवराज सिंको बहतरीन क्रिकेटर मांते हैं तो हमारे इस वीडियो को लैक्स जरूर कीजेगा दोस्तों IPL 2021 के बाद IPL 2022 की तैयारियां सभी टीम में लग गई हैं और इस साल दोने टीमों का आगमन हो रहा है जिसमें एक लखनों तो दूसरी एहमदबाद की टीम है जिसमें लखनों के कप्तान राहुल बने है तो वहीं एहमदबाद के कप्तान हारदिक पांडिया बने है लेकिन इन दोनों टीमों के अलावा बैंगलोर की टीम भी एक कप्तान ढूल रही है जिसमें RCB के टीम को एक कप्तान मिल गया है तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कौन हो सकता है RCB का कप्तान लेकिन उससे पहले युवरास सिंग और विराट कोली में से कौन है बहतरीन बलेबाज अपनी राय हमें नीचे दियेगे कमेंट बॉक्स में जरूर दे दोस्तों IPL 2022 में इस बार दोने टीम में हिस्सा ले रही है तो वो मेगा उक्शन में हिस्सा लेंगे इस बार बी सीसी आई का कठोर नियम टीमों के खिलाफ चला गया बी सीसी आई ने इस बार चार खिलाडीओं को मैगसिमम रिटेन करने का आधिकार दिया जिसका फायदा उठाकर कुछ टीमों ने तो अपने मुख्य खिलाडियों को रिटेन कर दिया तो वहीं कुछ टीम मुख्य खिलाडी को रिटेन करने के बाद भी दुविधा में है जिसमें R.C.P का नाम भी आता है क्योंकि R.C.P की टीम में विराट कोली ने कप्तानी करके से मना कर दिया था और इसके बाद R.C.P की टीम में विराट कोली को 15 करोड में फस्र रिटेंशन के रूप में शामिल किया गया है और दूसरा खिलाडी ग्लेन मैक्सवेल है जने 11 करोड में टीम में शामिल किया है और तीसरे खिलाडी मोहमस सिराज है जने 7 करोड में टीम में शामिल किया गया लेकिन RCB की टीम के लिए समस्या है कि उनके पास कोई भी कप्तान नहीं है क्योंकि विराट कोली ने कप्तानी छोर दी है और युवराज सिंग को RCB फ्रेंचाइज ही अपनी टीम में शामिल कर सकती है और अपनी टीम का कप्तान भी बना सकती है क्योंकि RCB एक अनुभव वाले खिलारी को ढूंड रही है जो RCB की कप्तानी भी कर सके और AB Develiers की रिप्लेस्मेंट भी बना सके इस सीरीज में सबसे पहला नाम युवराज सिंग का ही है क्योंकि युवराज सिंग बहतरीन कप्तान भी है और साथ साथ तेस तर्रार बलेबास भी है क्योंकि वराज सिंग ने ही सबसे पहले T20 क्रिकेट में 6 गेंदो पर 6 शक्के लगाये थे और इनका ये रिकोर्ड आज भी कायम है तो वहीं RCB की टीम कई और खिलाडियों पर दाव खिल सकती है कप्तानी के लिए जिसमें सबसे पहला नाम आता है श्रेस ऐयर का श्रेस ऐयर तयार एक ब्रैंड इंडियन प्लेयर हैं जो विराट कोली की परफेक्ट कप्तानी में रिप्लेसमेंट है क्योंकि श्रेस ऐयर ने दो साल दिल्ली की कप्तानी की लेकिन रिशप पंत के आने से उन्हें दिल्ली की टीम से रिलीस कर दिया और श्रेयस आयर के अलावा शिखर धवन भी एक कप्तानी का विकल्प है क्योंकि वो निलामी में जाएंगे और इनके साथ भी श्रेयस आयर के जैसी खोबी है क्योंकि ये परफेक्ट ब्रेंड प्लेयर है और विराट कोली की रिपलेसमेंट है और इसके अलावा मनीश पांडे भी कप्तानी के विकल्ब हैं क्योंकि एक अनुभवी खिलाडी और कप्तान है और इनके अलावा कुछ विदेशी खिलाडी भी RCB की कप्तानी के लिए काबिल है जिसमें सबसे बड़ा नाम डैविड वार्नर का है क्योंकि डैविड वार्णर IPL के लिए बहुत बड़े खिलाडी है और हैदरबाद को उन्होंने एक बार खिताब भी दिलवाया है और हैदरबाद की इन्होंने साथ साल पहले कप्तानी करी है और वहीं इनके अलावा जैसन होल्डर और स्टीव स्मित का नाम भी सामने आ रहा है क्योंकि ये दोनों खिलाडी अपने अपने देश के लिए बहतरीन कप्तानी कर चुके हैं दोस्तों आपको क्या लगता है रसी बी की कप्तानी कौन सा खिलाडी करेगा अपनी राय हमें नीचे दिएगा कमेंट बॉक्स में जरूर दें और ऐसी शांदार खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद